हेलो गाइज दिस इस जतिनन वेल्कम बैक टू माई यूट्यूब चैनल कैसे साइक साय होप करता हो सब भी बड़े होगे तो सबसे पहले थैंक यू सो मच पिछली वीडियो को इतना अच्छा रिस्पोंस देने के लिए आप लोग इतना प्यार करते हो तो ओर मोटिवेशन म आने कि तो दोस्तों ये वीडियो जो होने वाले ही ये में लिए अब सब्सक्राइब करना वर्त है या नहीं क्या इसके पोजिटिव पॉइंट्स हैं चलो जू बिना किसी पाइम बेस्ट करते है इस वीडियो को दोस्तों जो शबसे CGC की मेंल नी दो ब्रांच है, एक लाणड़ा में है, एक जंजेरी में है CGC की फुल फॉरम है चंदिगर गूर्प आफ कोलेजीज तो एक जो लाणडरा वाली ब्रांच है, वो 2001 की है और जो CGC जंजेरी वाली ब्रांच है, वो अभी नई खूली है 2012 में तो दोनों branches की same fees है same placement है सब कुछ same है तो मैं आप दोनों branches की बात करने वाला हूँ तो आप यह ना सोचना की भाई जंजेरी की बात करने एं Lubra की तो confuse मतो होना जादा जो भी होगा दोनों branches का same ही होगा जो मैं इस वीडियो में बात करने वाला तो सबसे पहले कि भाई, admission कैसे लेते हैं, MBA में, तो देखो, mostly universities का क्या होता है, कि भाई, पहले आपको form बरना पड़ता है, फिर आपका PI, GD, Test West, ये सारी process होती है, उसके बाद आपको admission बिलता है, बट CGC में कुछ नहीं है, आपको सिरफ form बरना है, आपका directly admission हो जाएगा CG में, बस ये है कि आपके भाई, जो आपकी graduation है, वो well recognized university से होनी चीए, बाकि आपने अपनी bachelor's में minimum 3 साल का course करा होना चीए, बाकि भाई, इनकी कोई eligibility criteria नहीं है, बहुत easily admission हो जाएगा, तो भाई, अगर आपने भी admission लेना है CGC लांटा पे, तो description में एक link है, link में जाके आप form बढ़ देना, मेरी team आपको contact करेगी, वहाँ से आप admission ले सकते हैं, उनके थुरू आप form फिल करवा सकते हैं, और सारे doubt आपके वो look solve कर देगे, जो second point आजाता है कि भाई, MBA में हम admission तो ले, पहले बताओ कि कौन कौन सी stream मिलते है, तो देखो stream जो main main है, वो सारी मिलती है, marketing marketing आपको stream मिल जाती है, आपको finance मिल जाती है, आपको business analytics मिल जाती है, आपको HRM मिल जाती है, मतलब human resource management, और इस बार इन्होंने नई stream भी launch किया, MIS, जो की है management information system, तो ये सारी streams मिल जाती है, आपको पहले साल आपको normal journal प्लाई जाएगी, second year में आप ये sub streams में से, जो भी आप आपका interest है, वो choose कर सकते हो, और fees कहा है, देखो fees आप कोई भी stream opt करते हो, तो normal ही है, fees में कोई बिल्कुल भी जादा नहीं है, अगर आप और college से compare करो, तो देखो fees जो है, वो 8 semester की है, 49,000, मतलब 1st और 3rd semester की रहेगी, 49,000, 2nd और 4th semester की रहेगी, 47,500, जो की बिल्कुल भी ज जादा नहीं है, अगर आप MBA कर रहे हो, भाई, अगर अच्छे कोले से MBA कर रहे हो, तो इतनी fees तो यार, लगती ही, लगती है, इससे जादा ही लगती है, इससे काम नहीं लगती है, और भाई, बाकी जो additional charges वगएरा होते है, मतलब 2,000, इनकी examination fees है, वो हर semester लगेगी, और 2,000 security fees है, वो एक बार लगेगी, और आपको last में वापीस मिल जाएगी, जब आपका course पूरा होगा, तो भाई, almost, almost आपको 220 के आसपास MBA पड़ेगी, hidden charges वगएरा, सारे charges वगएरा लगाके, 2,20,000 के आसपास आपको MBA पड़ेगी, तो और क्या ही चाहिए, तो fees तो भाई, काफी affordable है, अब आपके मन में आ रहा होगा कि भाई, जो effort नहीं कह सकता, वो क्या, तो भाई, देखो, scholarship, personal, इनका कोई ऐसा, अपना खुद का exam तो नहीं होता, जैसे, चंदिगर उनिवस्टी, CEO साइट, consider करती है, scholarship के लिए, तो इनका कोई exam, ऐसा नहीं होता, scholarship के लिए, इसमें आ आप हम avail कर सकते है, कितनी scholarship avail कर सकते है, different type scholarship है, वो सब आप websites पे जाके देख सकते हो, तो भाई, ये तो होगी, अब आपको fees का भी पता लगया, admission का भी पता लगया, scholarship का भी पता लगया, अब आ जाते है, companies कौन-कौन सी आती है, और ये companies जो मैं बताने वाला हो, ये 100% आती ह इसमें ऐसा नहीं है, कि ये companies नहीं आती है, ये companies अल्मोस्ट हर साल आती है, MBA वाले students के लिए, तो देखो, जो main-main, top 10, 15 companies, जो main-main मुझे लगा, मैंने वो companies चुनी है, वो मैं आपको बताता हू, वो हर साल आती है, और ये 100% मैं surety के साथ कहरो, क्योंकि मैं भी आर चंदिग X हो गया, X हो गया, उसके बाद जो बड़ी companies है, उसमें Deloitte आ जाती है, EY आ जाती है, Accenture आ जाती है, Decathlon आ जाती है, McKinsey आ जाती है, Bajaj आ जाती है, Boss आ जाती है, CCD आ जाती है, मतलब Cafe Coffee Day, तो ये सारी बड़ी-बड़ी companies आती है, student को hire करने, मैं मतलब आपको जुठियो मी लेके कोई वो मतलब उनका भी फायदा नहीं होता, तो MBA वालों के लिए नहीं आती है, यह जो मैंने companies बताई है, definitely 100% sure है, आती है, अब आ जाती है, कि इनकी placement क्या रहती है, MBA वालों के लिए, तो देखो, जो इनकी वेबसाइट पर highest package mention कर रहती है, वो रहती है, 40 लेका, तो भाई काफी सही है, average placement में GC से आप से लोग फीस ले रहे है, भाई बाकी अगर आप अच्छी महनत करते हो, तो आपको 7 lakh, 8 lakh, 10 lakh तक का package भी आराम से मिल सकते है, आपकी महनत के उपर है, तो भाई, अब मेरा opinion क्या है, आप लोगों को admission लेना चाहिए है, नहीं, तो भाई जरूरी होता है, return on investment की हम पैसे जो लगा रहे है, वो हमारा कितने टाइम पे वापिस आएगे, मानलो अगर आपने 2,20,000 रुपे MBA पे लगाया, अगर आपका average package भी लगता ना, भाई, average, मलब average लगता है, अगर आपका पैसे वापिस आजएगा, और और क्या चाहिए, आप आपने जो पैसे 2 साल में लगाया, अपनी MBA आपको 6 महिने में वापिस मिल रहे है, तो definitely भाई worth है, companies भी GC साब से लोग fees ले रहे है, companies भी काफी सही आती है, उसी साब से बस आपके अंदर थोड़ा passion होना चाहिए, और थोड़ी अच्छी skills होनी चाहिए, तो definitely आपकी placement हो जा आपके भाई सारे doubt clear हो जाएगे, अगर जो इस वीडियो में नहीं होए, तो आप form बर देना, सारे doubt clear हो जाएगे, और मेरी team help कर देगे आपको form बरवाने में भी, मतलब end process तक form बरवाने से लेके end process तक जब तक आपका admission नहीं होता, मेरी team आपके साथ रहेगी, और अगर by chance form बढ़ते हो, team का call नहीं आता, तो ये number भी दो toll-free हो रहे है, आप इम पे भी call करके direct, पूछ सकते हो, जो भी आपके doubt है, आप form बनना चाहते हो, आपको कुछ समन्या रहा, तो सब कुछ solve हो जाएगा, आपको कोई दिक्कत लेने की जरूरत नहीं है, तो ठीक है भाई, कर रहना, इस दो बूम!